नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे हम डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और प्रीपेड कार्ड के बारे में। वीडियो पहली बार देखें तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा कि डेबिट कार्ड क्या होता है। डेबिट कार्ड होता है जब भी आप सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं या फिर करंट अकाउंट खुलवाते हैं, दोनों में डेबिट कार्ड आपको मिल जाता है। डेबिट कार्ड का मतलब होता है कि जितना आपके अकाउंट में होगा उतने ही पैसे आप डेबिट कार्ड से यूज़ कर पाएंगे, चाहे ऑनलाइन या फिर एटीएम से विड्रॉल कर पाएंगे। जितना भी अमाउंट आपके अकाउंट में होगा उतना ही आप यूज़ कर पाएंगे डेबिट कार्ड से। दूसरी बात कर लेते हैं अब, ये डेबिट कार्ड का आपको नॉर्मल समझा दिया मैंने कि क्या होता है। डेबिट कार्ड आपको करंट अकाउंट पे भी मिलता है, सेविंग अकाउंट पे भी मिलता है और सैलरी अकाउंट पे भी मिल जाता है। क्रेडिट कार्ड की बात कर लेते हैं अब, लेकिन डेबिट कार्ड में जितना अमाउंट आपके अकाउंट में होगा उतना ही आप यूज़ कर पाएंगे। मान लीजिए दस हज़ार हैं तो दस हज़ार ही यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया डेबिट कार्ड। और उसमें ये होता है कि आप जो बैंक होते हैं आपके, उसमें आप ही पैसा डालते हैं, फिर आप ही उसको डेबिट कार्ड के माध्यम से यूज़ करते हैं। अब बात करते हैं क्रेडिट कार्ड के बारे में। क्रेडिट कार्ड होता है जब आप क्रेडिट लिमिट लेते हैं क्रेडिट कार्ड पर, चाहे वो बैंक से या किसी थर्ड पार्टी या अदर ऐप के थ्रू क्रेडिट कार्ड आपको प्रोवाइड अब तो होने लगा है, होता भी है, तो वहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड में एक लिमिट दे दी जाती है, चाहे वो पचास हज़ार की हो या एक लाख की हो। एग्जाम्पल के लिए बात कर लेते हैं, पचास हज़ार की आपकी लिमिट मिली है किसी क्रेडिट कार्ड पर, किसी भी बैंक का आप क्रेडिट कार्ड समझ सकते हैं, और आपको वहाँ पर पचास हज़ार की क्रेडिट लिमिट मिली हुई है उस क्रेडिट कार्ड पे। तो क्रेडिट कार्ड जो बनता है वो आपको एक क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड करते हैं। डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारे वही लगते हैं जब आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं, सेविंग और करंट उस वक्त लगते हैं, करंट में नहीं, सेविंग अकाउंट जो भी आप खुलवाने जाते हैं तो वही आपका के क्रेडिट कार्ड में लगता है। प्लस क्रेडिट कार्ड में एक चीज़ और लगती है कि आपको आईटीआर भी देना होता है। मैं बैंक की बात कर रहा हूँ, थर्ड पार्टी जो ऐप्स हैं वहाँ पर आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, पच्चीस हज़ार लिमिट विदाउट आईटीआर भी मिल जाती है। लेकिन अगर आप बैंक से लेने जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको इनकम प्रूफ दिखाना होता है क्रेडिट कार्ड लेने के लिए। तो मान लीजिए पचास हज़ार आपके पास क्रेडिट लिमिट है तो आप क्रेडिट कार्ड से पचास हज़ार तक यूज़ कर पाएंगे। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पर आपको पैसे उसमें आपको ऐड करने की जरूरत नहीं होती। जैसे डेबिट कार्ड में आप जितना ऐड करेंगे अपने अकाउंट में जितना होगा उतना यूज़ कर पाएंगे। क्रेडिट में, क्रेडिट कार्ड में होता है पचास हज़ार आपको अगर लिमिट मिली है तो आप पचास हज़ार यूज़ कर सकते हैं और उसका पेमेंट आप तीस से पैंतालीस दिन का जो बिलिंग साइकिल होता है उसमें भर सकते हैं। यानी कि आप क्रेडिट कार्ड यूज़ कर लीजिए एक बार जो उसका अमाउंट, और आपको एक महीने से लेकर के पैंतालीस दिन का सबका अलग अलग होता है। और जो अदर ऐप की बात करें तो वहाँ पर अभी पंद्रह दिन के बिलिंग साइकिल पे भी आपको कार्ड मिल जाते हैं। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बात करूँ तो जो लेजी पे कार्ड है उसके बारे में, ठीक है। तो लेजी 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 पे का जो कार्ड है वो क्रेडिट लिमिट देते हैं आपको, उसको यूज़ करिए। पंद्रह दिन का उनका बिलिंग साइकिल होता है, तो आप मान सकते हैं बैंक और चलिए दोनों का मिला देते हैं तो पंद्रह से पैंतालीस दिन के बीच में बिलिंग साइकिल होती है। वैसे क्रेडिट कार्ड का ज़्यादातर एक ही महीने का होता है, तो एक महीने के बाद आप उसकी पेमेंट कर सकते हैं। ये बेनिफिट हो जाता है थोड़ा सा क्रेडिट कार्ड में।
तो वो यूज़ करने के बाद एक महीने के बाद उसका बिल आता है, फिर वो आप भरते हैं। एनुअल चार्जेस यहाँ पे आपको क्रेडिट कार्ड का देना होता है, जो भी कंपनी डिसाइड करती है। सबसे कम की बात करें अगर बैंक की तो आपको देना होता है चार सौ निन्यानवे रुपये। सबसे सबसे कम वाला कार्ड होता है, और भी कम वाले आ रहे होंगे अमाउंट, लेकिन अभी जो माइंड में है मेरे वो यही आ रहा है कि चार सौ निन्यानवे तो बैंक का कार्ड मिल ही जाता है। बाकी अदर ऐप की बात करूं, जैसे लेजी पे कार्ड का थोड़ी देर पहले मैंने नाम लिया था, तो वहाँ पर आपको न, आ, कोई भी चार्जेस नहीं देना होता है, एनुअल चार्जेस वगैरह। वन कार्ड में भी आपको कोई चार्जेस नहीं देना होता, लेकिन वो एफडी बेस पर है। तो क्रेडिट कार्ड जो है उसमें अमाउंट मिलता है, उस अमाउंट को आप यूज़ करिए। यूज़ करने के बाद उसका आपको जो समय है वो मिल जाता है तीस से पैंतालीस दिन का, और अगर आप चाहें तो उसको ईएमआई में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन इंटरेस्ट आपको देना होगा। तो ये हो गया क्रेडिट कार्ड। अब बात करते हैं prepaid card के बारे में। तो prepaid card भी बहुत सारे अभी चले हुए हैं, कई सारे ऐप prepaid card प्रोवाइड करते हैं। Prepaid card दरअसल ये है कि आप जो अकाउंट बनाते हैं प्रीपेड prepaid card में, अगर एग्जांपल के तौर पे बात करूं तो Junio का कार्ड हो गया, अकूडो हो गया, और और कई सारे हैं, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। वाई पे कार्ड हो गया, उसमें भी क्या होता है, आप उसमें अमाउंट ऐड करते हैं prepaid card में और उसको फिर आप यूज़ कर करते हैं। और उसको आप बता दूं, जो prepaid card है वो ज़्यादातर बच्चों के लिए या चिल्ड्रंस के लिए, नियो बैंक कुछ करके है, उसके बारे में मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो इस तरह से कुछ है कि जो प्रीपेड कार्ड्स हैं वो ज़्यादातर लोग अपने बच्चों को देते हैं, क्योंकि उसमें उनमें जो लिमिट होती है वो दस हज़ार के आसपास होती है, किसी में बीस हज़ार होती है। केवाईसी आप करा देते हैं तो एक लाख तक मिल जाता है, वाई पे कार्ड में एक लाख तक की लिमिट है। तो prepaid card में भी कुछ इसी प्रकार से है जैसे डेबिट कार्ड में है, यानी कि जितना आप ऐड करेंगे prepaid card में उतना ही आपको यूज़ करना होगा। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा कि जो ऑफर्स हैं, जो कैशबैक के ऑफर्स चलते हैं, वो डेबिट कार्ड में बहुत कम देखने को आपको मिलेगा। क्रेडिट कार्ड में कई सारे ऑफर्स आपको मिल जाते हैं, prepaid card में भी कई सारे ऑफर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो ये आपको समझ आ गया होगा कि डेबिट कार्ड, credit card और prepaid card क्या होता है। ठीक है, और पेमेंट की बात करूं तो हर जगह पे डेबिट कार्ड एक्सेप्टेंस तो होती है, ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन आप कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड की भी कर सकते हैं जो आपको बैंक से मिला हो। और थर्ड पार्टी ऐप या फिर prepaid card जो होते हैं वो कई बार कहीं कहीं पर ऑनलाइन या ऑफलाइन नहीं एक्सेप्टेंस होती है, नहीं चलते हैं। मैं prepaid card की बात कर रहा हूँ, लेकिन डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड जो बैंक से मिलते हैं वो चलते हैं, बिना रुकावट आप यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना। उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा डेबिट कार्ड, credit card और prepaid card क्या होता है। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।